मैं Dr Alka Goyal, दिल्ली से। इस लॉकडाउन के पीरियड में चंद लाइनें लिखी हैं, जिसका शीर्षक है वर्तमान मनस्थिति। मंदिर में बैठे बैठे क्या भगवान आप सो रहे हो? हम सब संसार की हालत देखकर अंदर ही अंदर रो रहे हो। ना कोई आ रहा है, ना हम ही कहीं जा पा रहे हैं। पिंजरे में कैद पंछी की भांति जीवन बिता रहे हैं। भविष्य को तो छोड़ो, वर्तमान की भी चिंता सता रही है। पल पल देख देश की हालत हम सबको रुला रही है। क्या था मेरा भारत, अब क्या हो गया है? राह चलता हर इंसान लगता है अपने ही घर में कहीं खो गया है। घर की महिलाएँ सोच रही हैं, कितने प्रकार के व्यंजन घर में ही बना डालूं। कोई कमी ना सताए मेरे अपनों को, सब चीज़ों का स्वाद चखा डालूं। सारा परिवार काम पर लगा हुआ है अच्छा लगता है देखकर वैसे हर कोई एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। इन आधुनिक यंत्रों से हम अपनी शख्सियत को भुला बैठे थे, अपने ही घर की आत्माओं से अलग थलग रिश्ता बना बैठे थे। हे कोरोना, तेरे कारण हम सब एक तो हुए हैं, कष्ट तो हैं बहुत सारे, पर एक दूसरे से बंधे हुए हैं। आखिर कब तक ये जीवन शैली यूँ ही चलती रहेगी, इसका कुछ पता नहीं। शायद ज़िंदगी भाग दौड़ की पटरी पर वापस आएगी भी या नहीं। महीने से ज़्यादा हो गया, वैसे तो हम इन हालातों में ढल चुके हैं। अतीत को भुलाकर वर्तमान में जी रहे हैं। ये ना समझना कि हम कोई कड़वा जहर पी रहे हैं। घर के अंदर बैठे ताकत देश की बढ़ा रहे हैं। हम सब मिलकर इस वैश्विक महामारी से पीछा छुड़ा रहे हैं। वो सुबह तो ज़रूर आएगी, इसी इंतज़ार में है। जब सड़कों पर तरह तरह की आवाज़ें कानों में गूंजेंगी चहल पहल होगी चारों तरफ़, कब ज़िंदगी फिर वापस अपनी भाग दौड़ की पटरी पर दौड़ेगी। नमस्कार।